अब साहित्य आकाश और द्याज्यतिक आकाश के देदीप मानने चत्र माननी ये मुख्यमंत्री त्रीपुषकर दिन सिंधामी जी का उद्भोधन सुनेंगे सर हमारे लिए अतिंत गर्व का विश्य है कि आपने अपने महत्पून समय में से हमारे लिए इसका रिकंकिल समय न माता की है भारत माता की है शिक्स्त वर्ल्ड कॉंग्रेस ओन डिजास्टर मेंनेंट इस स्वाब्दा प्रवंदन समयलन के इस उद्लाटन सत्र में अभी हम सब लोग इनको सुन रहे थे हमारे अप्यूथी और जिनोंने भारत की सेना में अनेको अनेको पदों पर काम किया जिनका अभी जब यहां से उद्धोसक की कह रहे थे TBSM, ABSM और लगवत 40 साल से भी ज्यादा की भारती सेवा की भारत की सेना की सेवा की जैसे आज की अमारे आती थी एड्मिरेल टीके जोसीदी, मनी उपड़ा जेपाल, अर्णवान और दिपोवार, मैं एक बार तबी की ओर से आपका स्वागत भी करता हूं, और रिमेंट करता हूं स्वांगी सार्प जी, आरत में सहिंतराष्ट की रेजिडेंट कॉर्डिनेटर, इन्हों ने कहा कि पहली बार देरादुन आकर मुझे अच्छा लग रहा है, आप सब लोगों को भी अच्छा लगा होगा, आपको बेंगे, स्वांगी सार्प जी, हुमारी मुक्ष अच्छ राधा रतूरी जी, कारिकारी निवेशक, NIDM, स्री राजेंदर रत्नु जी, राक्टर जी महनतेश, स्रस्थापक समर्थनम, इंटरनेशनल बेंगलूर, और हम सब के बीच में लगातार अनेको अनेको छेत्रों में इनका काम, परियावण के छेत्र में, समाज के छेत्रों में लगातार जिनोंने भारत की एकोनमिक कैपिटल से, एकोलोजी कैपिटल देहरा दूंते हैं, काई के लिया आत्रा करीं, लोगों को जागरूप करने के लिए, डाक्टर अनिन प्रकाज जोसी जी, पत्म स्री पदम विश्ण, डाक्टर आनन बाभू जी, स्योज़ग, ट तरी रंजीत, कुमार सिना जी, डाक्टर, हमारे सचिव, आफदा प्रबंदन अप्रागंड और आज के इस कारिक्रम में जिनोंने फुरा इसके सहिवजद का काम किया जिनके अथक प्रयासों से, ये विश्व आफदा का संबिलन देहरा दूं में आरिजित हो रहा है, ऐसे प्रोफेसर दुर्गेश पंत जी और जिनके संस्तान जिनोंने उनके साथ लगातार अपना सहयोग परदान किया और ये संबिलन बहुत सांदार तरीके से आयोजन की और बड़ा, ऐसे हमरे अध्यक्त सिग्राफिक एरा संस्तान प्रोफेसर कमल गंचाला जी एवों इस आपदा समयलत में बढारे विश्व के अनेक देसों से, जैसा अभी बताया गया कि पचास से भी अधिक देसों से हमारे जो टेलिगेट्स आये हुए, हमारे प्रतिनिदिया आये हैं, साथ में राज्य के भी और देस के भी अनेक अनेक संस्तानों से, जो हमारे बाइस चांसलर हैं, अनेक संस्तानों के हैड हैं, और प्रतिनिदिया आये हैं, साथ में हमारे नभोदित जो बैग्यानिक हैं, हमारे चात्रियों चात्राएं, सभी हमारे उत्राखंड सरकार के भारत सरकार के, सभी अधिकारी गण, आयोई सभी अतितिगन, उपस्तित हमारे पत्रतार मित्रो एवां चायकार बंदो, मैं सबसे पहले तो दुरोण नगरी देहरादून में आयोजित होने वादे, इस छटे विश्वाब्दा परबंदन सम्मिलन में, आप सभी का उत्राखंड की समस्त द्रियुतुले जनता क आप सबका यहां पदारने पर मैं आपका स्वागत करता हूं, आप सबका विदनन करता हूं, इस सम्मेलन में सबसे पहले तो, क्योंकि यह गाडन सत्र है, और अनेक अनेक जो हमारे विसेसक हैं, उन सबके विचार यहां पर रखे जाने हैं, उनके अनुभव, हम सबके समक चाहेंगे एक बड़ा चिंतन उनका चलेगा, लेकिन इस अवसरपर में विच्व में समय समय पर जो अनेको प्रकार की आपदा हैं, और उन आपदाओं के कारण से असमय काल के गाल में समाने वाजे, सभी दियोंगत आत्माओं को उनकी सांती के लिए भरवान बद्री विस खाल से बाबा के लिए